हाँ जी बच्चा, तो now let us begin with the gene therapy part, है ना। चलिए, जब अपन Gene Therapy का बात करते हैं तो नाम ही बता रहा है किसी तरीके से जीन को यूज करके थेरेपी देना, यानी अगर किसी का कोई जीन या अलील खराब है तो उसको रिप्लेस करके ठीक कर देना, या फिर किसी जीन को ओवर एक्सप्रेस या, अ, आप बोलो सप्रेस करना, है ना। तो ये दो काम है। ओवर एक्सप्रेस, जैसे मान लो आप सभी के बॉडी में जीन है, अ, इंटेलिजेंस के लिए, हमने उसको ओवर एक्सप्रेस कराया कि और ज्यादा इंटेलिजेंस बढ़ जाए। और हम सभी के बॉडी में जीन है कैंसर के लिए, हम उसको सप्रेस करते हैं, this is also gene therapy. या फिर कोई एक जीन खराब है उसको बदले एक दूसरा जीन रखना, ये भी Gene Therapy है। सबसे पहला Gene Therapy एक चार साल की बच्ची में हुआ था, एडीए, एडिनोसिन डीएमिनेज एक एंजाइम है, उसका डिफिशियंसी था उसमें, तो हमने देखा कि उसका जो जीन है वही नहीं, तो ये पहला Gene Therapy नाइनटीन नाइंटी में चार साल की बच्चे में हुआ था। अब Gene Therapy दो तरह का होता है, एक जिसको अपन बोलते हैं germ line treatment, germ line treatment, ये जाइगोट लेवल पे होता है या थोड़ा सा दस पंद्रह सेल वाले स्टेज में, ताकि हर सेल को अपन ठीक कर दें, ठीक है। तो हर सेल के डीएनए को अगर हम बदल दिए तो जाहिर सी बात है उसके बाद वही सारा सेल पूरा बॉडी बनाएगा, तो पूरा बॉडी में डीएनए सही रहेगा, ठीक है। और बाद में जो होता है वो होता है एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी या Gene Therapy, ठीक है। अब बात यह है कि ये वाला जो है वो परमानेंट है, ठीक है। अब बाकी चीज जो है वो टेम्पररी है, कुछ समय के लिए। जैसे मान लो मेरे बॉडी में या किसी एक ऑर्गेनिज्म में एक्स जो मेरे इतना ही बड़ा है, उसके बॉडी में कोई प्रॉब्लम आया और मान लो हमने उसका, मान लो इंसुलिन, जैसे मान लो कोई चालीस साल का आदमी है, उसको इंसुलिन का कमी हो गया, पैनक्रियाज का सेल्स खराब हो गया, डायबिटीज तो होता ही है नॉर्मली। हमने क्या चाहा, हमने चाहा कि ठीक है किसी तरीके से इंसुलिन रिलीज करने वाले सेल्स को जो पैनक्रियाज में उनको बदल देते तो मेरा काम हो जाएगा। हमने बदल भी दिया, लेकिन क्या लगता है कि जो जीन हमने नया लगाया है, जो सेल हमने नया डाला है, वो अमर है क्या? एक समय के बाद वो भी तो मरेगा, और जब वो मरेगा तो पुराना प्रॉब्लम फिर से रिपीट करेगा। तो वो एक परमानेंट क्योर नहीं है। लेकिन जबकि मान लो कोई एक जाइगोट लेवल पे चीज था, बहुत अर्ली स्टेज पे हमने बदल दिया कोई एक सेल, और उस वक्त वो परमानेंट हो जाएगा, क्योंकि वो एक सेल डिवाइड भी तो करेगा और अपने तरह के बहुत सारे सेल्स बना देगा, तो ओवरऑल काम हो जाएगा। तो इसी वजह से दो तरह का है, एक है एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी जिसमें हम लोग एंजाइम को इंजेक्शन से डालते हैं, ये भी टेम्पररी क्योर है। उसके अलावा बोन मैरो ट्रांसप्लांट कर दिए छोटे बच्चों में। अब बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन का भी एक लिमिट है, आपने कर तो दिया लेकिन वो सारे सेल्स भी मान लो दस साल पंद्रह साल बीस साल बाद तो मरेंगे ना, और जब मरेंगे तो प्रॉब्लम रिपीट करेगा।
ठीक है, और ये भी टेम्पररी है। तीसरा है Gene Therapy. Gene Therapy में हम जीन ही बदलते हैं, लेकिन ये बहुत ही अर्ली स्टेज में अगर किए, अर्ली एम्ब्रायोनिक स्टेज में किए, तो एक परमानेंट क्योर हो सकता है ये, क्योंकि अगर अर्ली स्टेज में आप कर दिए तो फिर हर सेल इसी से बने हैं, सही वाले जीन से, तो डिवाइड भी करता रहेगा तो भी वो नए सेल्स जो बनाएगा वो सही वाले सेल्स बनाएगा, मतलब रिप्लेस्ड डीएनए वाले सेल्स। ठीक है, Gene Therapy कैसे करते हैं ये तो आपको नहीं पढ़ना, लेकिन जो मैंने आपको बताया वही बात है कि जो भी आपने जेनेटिकली इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट्स बनाए हैं वो इमॉर्टल नहीं है, एक समय के बाद तो मरेंगे ना। और देखो एडिनोसिन डीएमिनेज जो एंजाइम है ना, ये इम्यून सिस्टम में हेल्प करता है। पूरा नाम लिख देता हूं, एडिनोसिन डी एमिनेज एंजाइम, है ना। ये इमॉर्टल, अ, जो भी सेल होंगे, मगर बाद में करोगे तो इमॉर्टल थोड़ा ही है, अमर थोड़ा ही है, एक समय के बाद मरेगा, और जब मरेगा तो प्रॉब्लम वापस से रिपीट करेगा। ठीक है, एक तो ये हो गया। अब अपन पढ़ने वाले हैं कि आज के समय में हमने बहुत सारे Molecular diagnosis methods भी तैयार करे, जैसे पीसीआर। पीसीआर आपने डिटेल में मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स में पढ़ा है। पीसीआर में क्या करते हैं और मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स क्या हमने वहां भी पढ़ा है, बायोटेक, अ, प्रिंसिपल प्रोसेसेस वाले चैप्टर में, जहां हम ये पढ़े थे कि हम एक जीन का बिलियंस ऑफ कॉपीज बना सकते हैं। कितने देर में? ऑलमोस्ट अबाउट एक घंटे में, एक से डेढ़ घंटे में बिलियन कॉपी। तो जैसे मान लो किसी के अंदर एचआईवी का इन्फेक्शन है, मान लो किसी किसी को आज ही एचआईवी जो है वायरस है उसकी बॉडी में गया, जाहिर सी बात है वो तो अभी एक ही दो सेल है ना, एक ही दो वायरस है, तो अभी तो बहुत समय तक उसके शरीर में रहेगा, सात साल आठ साल, और अपना नंबर बढ़ाएगा। और जब नंबर बढ़ के बहुत ज्यादा हो जाएगा तब जाके वो क्या करेगा कि अपना जो, अ, डीएनए है उसका असर दिखाना शुरू करेगा। और असर कैसे दिखाएगा, तो जो उसका वायरस था जब वो बहुत ज्यादा होगा तो हमारे इम्यून सिस्टम को पूरा डाउन कर देगा। लेकिन जैसा कि आप जानते हो कि हमारे पास उस प्रॉब्लम का कोई इलाज नहीं है, ओनली थिंग कि हम उसको सप्रेस करके कुछ समय के लिए डिले कर सकते हैं डेथ को, बट आएगा अल्टीमेटली उसी वजह से आएगा, है ना। हम अगर इसी बीमारी को बहुत ही अर्ली स्टेज में पकड़ लिए तो हमारे लिए उसको रोकना और आसान है। तो हम क्या करते हैं, कई बार ब्लड टेस्ट करें, ब्लड लिए, ब्लड के अंदर जो एचआईवी का डीएनए होता है उसको पीसीआर करने की कोशिश कर रहे हैं। पीसीआर अगर एक भी टेम्पलेट होगा, मान लो मेरे ब्लड को अगर मैंने एज अ टेम्पलेट यूज किया और एक भी वायरस रहा, अगर एचआईवी का एक भी वायरस रहा, तो पीसीआर के अंदर वो बिलियंस कॉपी बन जाएगा। और जब वो बिलियन कॉपी बनेगा तो हमें दिख जाएगा। एक वायरस हो सकता है दिखे भी नहीं, हमें पता भी नहीं चले, कोई असर नहीं आ रहा, कोई सिम्टम नहीं आ रहा मेरे बॉडी में, लेकिन जब उसका बिलियन कॉपी बन जाएगा तब तो पता चल जाएगा ना।
तो it helps in early detection of diseases like HIV, कोई चीज का म्यूटेशन हो गया किसी वजह से, या फिर कैंसर या जेनेटिक डिसऑर्डर, इस सब का अर्ली डिटेक्शन में रोल प्ले करता है। एक तो ये है, ठीक है। उसके अलावा एक है ELISA. ELISA is enzyme linked immunosorbent assay. ये है इवन एड्स में भी अपन इसी से टेस्ट करते हैं, पहला टेस्ट एड्स में भी इसी से होता है। उसके बाद कंफर्मेटरी टेस्ट अलग है, जाहिर सी बात है, लेकिन फर्स्ट टेस्ट ऐसा ही होता है। इसमें क्या करते हैं, इसमें भी हम लोग बहुत सारे एंटीजन और एंटीबॉडी से सिंथेसाइज करके पैथोजन को डिटेक्ट करते हैं। ये एक एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन है। ELISA is a antigen antibody reaction, ये भी आपको ध्यान। तीसरा है ऑटो रेडियोग्राफी। ऑटो रेडियोग्राफी में हम लोग क्या करते हैं कि जैसे मान लो ये डीएनए है और डीएनए का दो स्ट्रैंड होता है, ठीक है, ये ओरिजिनल डीएनए है और हमें शक है कि कोई एक ऐसा ह्यूमन है जिसके किसी खास बॉडी ऑर्गन का डीएनए म्यूटेट यानी चेंज कर गया है। तो हम क्या करेंगे कि उसका डीएनए निकालेंगे, उसके बॉडी का डीएनए जो जिसपे शक है, जिसको टेस्ट करना उसको बोलते हैं प्रोब। क्या बोलते हैं? Probe DNA. हमने क्या करा है कि इसको ब्रेक करा, इसका एक स्ट्रैंड को लिया, ठीक है, और उसको ओरिजिनल वाले डीएनए के एक को भी तोड़ा, एक स्ट्रैंड यहां से भी लिया और इसके एक स्ट्रैंड को यहां जुड़वाने का कोशिश कर रहे हैं। अब तुम सोचो अगर इसमें कहीं चेंज हुआ होगा तो जुड़ेगा? नहीं जुड़ेगा, और चेंज नहीं हुआ होगा तो जुड़ जाएगा। हम क्या करते हैं, इसको रेडियो एक्टिव कर देते हैं, ये वाला पार्ट रेडियो एक्टिव करके लाते हैं, रेडियो एक्टिव। तो जहां जहां वो नॉर्मल रहेगा, ये वाला डीएनए, ये वाला डीएनए जहां जहां नॉर्मल है वहां वहां पे रेडियो एक्टिव उससे जुड़ जाएगा, और जहां पे आ, वो नॉर्मल नहीं है यानी वो म्यूटेट कर गया, वहां पे वो रेडियो एक्टिविटी वाला पार्ट नहीं जुड़ेगा, ठीक है, वहां वहां पे वो रेडियो एक्टिविटी वाला पार्ट नहीं जुड़ेगा। जाहिर सी बात है अगर रेडियो एक्टिविटी वाला पार्ट नहीं जुड़ेगा तो हमें पता चल गया कि हाँ म्यूटेशन हुआ है। तो जो जो पार्ट म्यूटेटेड होगा वहां पे मेरे पास रेडियो एक्टिविटी फोटोग्राफिक फिल्म पे नहीं दिखेगा, क्योंकि उसका कॉम्प्लीमेंट्री तो है ही नहीं, है ना, कॉम्प्लीमेंट्री तो वो ओरिजिनल टाइप का था, रेडियो अगर चेंज हो गया तो जाहिर सी बात है कॉम्प्लीमेंट्री नहीं रहा। देखिए ये भी कंसेप्ट है जिसको आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा आज के समय में हम लोग बहुत सारे ट्रांसजेनिक एनिमल्स बना रहे हैं। Transgenic animals are genetically modified animals, ऐसे चीजें वो। और ये करते क्या है, तो इसमें हमने इस तरह से इनको मैनिपुलेट करा हुआ है, इनके डीएनए में इस तरह से चेंज करा हुआ है कि हमारे और ज्यादा काम आए, ठीक है, बहुत सारे डिजीज को ट्रीट करने में, मीट के लिए, है ना, और टेस्टिंग के लिए। आज समय में हम जो भी टेस्ट करते हैं किसी भी ड्रग को या किसी भी चीज को, वो अक्सर माइस पे, चूहा पे होता है। 95% जो हमारे एनिमल जो ट्रांसजेनिक हम बनाते हैं उनमें से चूहा ही होता है।
ताकि उस पर हम टेस्ट कर सकें। बहुत सारी चीजों को ट्रीट करने में भी रोल प्ले करते हैं और बहुत सारे मेडिसिनल यूज की चीजों को भी हमने बनाया। जैसे अल्फा वन, पूरा नाम है अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, ये एक प्रोटीन है जो कि इम्फेसाइमा ट्रीट करने में यूज होता है, जो हमने बनाया है। उसी तरह फिनाइल कीटोन यूरिया और सिस्टिक फाइब्रोसिस के ट्रीटमेंट के लिए भी हमने बनाया है। पहला ट्रांसजेनिक काउ, पहला डीएनए मैनिपुलेटेड काउ, डीएनए के चेंज करने से जो काउ बनी है उसका नाम था रोजी। क्या नाम था? रोजी। और रोजी के अंदर हमने एक ऐसा प्रोटीन इंट्रोड्यूस जीन डाला कि अब उसके दूध में पहले के मुकाबले कई गुना ज्यादा प्रोटीन, ठीक है। और उसके अंदर हमने एक स्पेशल प्रोटीन को भी एक्सप्रेस करा जिसका नाम था अल्फा लैक्टाल्ब्यूमिन। ये जो अल्फा लैक्टाल्ब्यूमिन है, अल्फा लैक्टाल्ब्यूमिन, ये वैसे बच्चों को पिलाया जाता है जिसकी मां नहीं होती, क्योंकि बच्चे को स्टार्टिंग में माँ का दूध तो चाहिए ना, तो माँ का दूध गाय के दूध से बहुत अलग होता है। अंतर इस अल्फा लैक्टाल्ब्यूमिन, अल्फा लैक्टाल्ब्यूमिन का मेजर होता है। ये अल्फा लैक्टाल्ब्यूमिन ऐसे बच्चे को दिया जाता है, ठीक है, या कई बार छोटे बच्चों को भी एज एनर्जी सप्लीमेंट दिया जाता है ये दूध, ठीक है। उसके अलावा वैक्सीन सेफ्टी, जैसे ट्रांसजेनिक माइस, नया चूहा हम लोग जो बनाते हैं ट्रांसजेनिक, उसमें हम लोग बहुत सारे वैक्सीन को टेस्ट करते हैं। कोविड वैक्सीन को भी वही टेस्ट किए थे, ठीक है, जैसे पोलियो वैक्सीन, कई बार मंकीज को पहले यूज करते थे, अब मंकी के बजाय माइस को यूज करते हैं, ठीक है। उसके अलावा और भी बहुत सारे केमिकल का टेस्टिंग के लिए, सेफ्टी टेस्टिंग के लिए यूज होता है कि क्या वो ह्यूमंस के लिए सेफ्टी है या नहीं है, ठीक है। ये सब चीज अपन यूज कर रहे हैं। इन सब के अलावा एक और चीज जो आपको इस पूरे चैप्टर में जानना आखिरी टॉपिक है, वो है Ethical इशू। Ethical इशू यानी कुछ चीज सच में सही है और कुछ चीज गलत है। तो ये जो सही और गलत का डिफरेंस है ना, वो बहुत ही महीन है कि क्या सही और क्या गलत। इस सही और गलत के डिफरेंस को चेक करने में Ethical issues वाला टॉपिक का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। आज के समय में हम जो भी कुछ बना रहे होते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, उनका कुछ अनप्रिडिक्टेबल, आप बोल सकते हो ना, असर भी देखने को मिल सकता है, जो हम इमेजिन भी नहीं कर रहे हो वैसा कुछ। ऐसा कुछ नौबत ना आए, इसके लिए हमारे पास एक कमेटी है जिसका नाम है GEAC, genetic engineering approval committee, जो इस पूरे चीजों को अप्रूव करता है कि भाई साहब ठीक है, आप जो रिसर्च, जैसे हम भी जो रिसर्च करते थे, नए प्लांट्स हम लोग बनाते थे ना, इन सब के लिए अप्रूवल लेना होता था। और इसका रूल है कि आप किसी भी प्लांट को सीधा सीधा खेत में नहीं उगा सकते, प्लांट को भी, क्योंकि हो सकता है वो बहुत ज्यादा कंटेजियस हो, तुरंत फैलने लगे, जहरीला हो। हमारे हो सकता है जैसे मैं चना पे काम कर रहा था, हो सकता है मेरा जो चना जो मैंने बनाया डीएनए चेंज करके, उसमें गलती से कोई एक ऐसा जीन चला गया जो उस चना को बहुत ही तेजी से फैलने वाला प्लांट और जहरीला बना रहा है। तो मान लो कोई किसान अपने खेत में चना बोया और ये भी फैल के उस खेत में मिल गया, तो प्लांट देख के तो पता चलेगा नहीं, चना देख के भी पता नहीं चलेगा, लेकिन है वो जहरीला। अब हजारों अच्छे चनों के बीच में वो 10-20 जहरीला चना भी चला गया, और जो खाया चना, लीजिए कहानी खत्म। तो इस चीज से बचने के लिए हम लोग इस तरह के प्लांट्स को हमें सीधा फील्ड में उगाना अलाउड नहीं होता है। हम उन्हें बहुत ही कंट्रोल इन्वायरमेंट लैब के अंदर ही उगाते हैं, ताकि अगर फैले भी तो लैब के अंदर रह जाए। और लैब के अंदर लगातार हम लोग उसको, आप बोलो ना, तो स्टराइल कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं कि कोई भी तरह से इन्फेक्शन नहीं हो, किसी भी तरीके से वो फैले नहीं, लीक नहीं करे, बहुत चीज देखा जाता है वहाँ, सेफ्टी का बहुत ख्याल रखा जाता है। ठीक है, तो इन सब चीजों के अप्रूवल के लिए GEAC, genetic engineering approval committee का आपको एक बार परमिशन चाहिए होता है। ठीक है, ये खास बात। अच्छा, अगर बात करें तो बहुत सारे जो बड़े बड़े कंट्रीज हैं उनके पास ये चीज पहले से ही है। जहां जहां लोग इंसान बहुत पहले से रह रहे हैं, जहां बहुत पहले से आदिवासी रह रहे हैं, उनके तो ट्रेडिशनल नॉलेज बहुत ज्यादा है। इस प्लांट से क्या होता है, किससे क्या होता है, उनको बहुत ज्यादा आइडिया है। उन आप बोलो ट्राइबल कम्युनिटी को। तो बात यह है कि जो चीज उनका है, जो इंफॉर्मेशन उनका है, जो प्लांट को सदियों से वो बचाते आए हैं, उस प्लांट पे पहला हक भी उनका है। आज के समय में क्या हो रहा है कि हम कई बार बिना उनसे पूछे उनके द्वारा बचाए गए चीजों को जबरदस्ती यूज कर रहे हैं। ठीक है, और ये प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। इसको अपन बोलते हैं बायोपायरेसी, जिसका जो चीज है बिना उससे पूछे कई बार मल्टीनेशनल कंपनीज या बड़े बड़े आप बोल सकते हो कॉन्ट्रैक्टर ना तो उनसे परमिशन लेते हैं और ना ही उनको कुछ कंपनसेशन, उनको कुछ पैसा देते हैं, उसको लूट रहे हैं, यूज कर रहे हैं। ये बायोपायरेसी कहलाता है। और बहुत सारा कंट्रोवर्सी हो भी चुका है। जैसे बासमती राइस जो इंडिया का था, एक बार अमेरिकन कंपनी अमेरिका में उसके लिए पेटेंट लिया, बोलता नहीं बासमती राइस को सबसे पहले हम ढूंढे, किसी को अगर बासमती राइस उगाना है तो हमसे परमिशन लेना पड़ेगा। तो इंडियन गवर्नमेंट बोला ये क्या बात हुआ भाई। और उसने करा क्या था, उसने हमारे यहाँ के बासमती राइस को semi dwarf variety of rice के साथ क्रॉस कर लिया। तो जाहिर सा बात है हमारे बासमती राइस का एरोमा मतलब महक, टेस्ट और न्यूट्रिशन वो उस छोटे से प्लांट में चला गया। बोला कि नहीं तो हमारे यहाँ का प्लांट है, नया प्लांट। अब लीजिए, आपका जीन जो आप सदियों से संभाल के आए हो, सदियों से हम बासमती उगा रहे हैं, वो हमारे चीज को चुरा लिए। This is what we call as biopiracy. एक तो ये केस हुआ था, इंडियन गवर्नमेंट बहुत इसके लिए स्ट्रिक्टली बात करा अमेरिकन कंपनी से, बहुत ज्यादा रिश्ता खराब भी हुआ था उस वक्त तो इंडिया और अमेरिका में, बट फाइनली इंडिया जीत गया। उसके अलावा टर्मरिक, हल्दी, उसके साथ भी हम लोग जानते हैं शुरू से बुखार लगे तो लोग हल्दी दूध पीते हैं, दर्द हो तो हल्दी का लेप चढ़ाते हैं। तो हमारे यहाँ तो हम इसका मेडिसिनल यूज कब से जान रहे हैं, लेकिन वो लोग बोले नहीं मेरा है तो ये लीजिए, ये भी दिक्कत। उसके बाद नीम, नीम के साथ भी यही चीज हुआ, हम उसको तो सदियों से पूजा कर रहे हैं, सदियों से हम जानते हैं कि भाई नीम में बहुत सारे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होते हैं, लेकिन लोग इसको यूज कर रहे थे, चुरा रहे थे। ये सारे कुछ कंट्रोवर्सीज हैं जो पूरे दुनिया में हुए और इंडियन गवर्नमेंट उसके लिए अगेंस्ट इंडिया का पॉइंट रखा था। ठीक है, इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए Indian parliament recently Indian patent bill लाया। इंडियन पेटेंट बिल का काम सिर्फ यही है कि वो पेटेंट देता है कि हाँ ये चीज आपने सबसे पहले ढूंढा है और इस पे आपका हक है, कोई भी और थर्ड पार्टी आपके परमिशन के बिना इसको यूज नहीं कर सकता। ठीक है, तो this is all about ethical issues. I guess ये चैप्टर यही खत्म होता है। तो चलिए, अगर आपका कुछ डाउट है तो आप पूछिए, otherwise will be ending this chapter for now. ठीक है, अब अपन कल मिलेंगे अपने इस सेशन के आखिरी क्लास के साथ, जिसमें अपन मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स को आखिरी बार रिवाइज करके इस चैप्टर को खत-, उस चैप्टर को भी खत्म कर देंगे एंड ओवरऑल हमारा सिलेबस भी वहीं पे कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है।